मई के महीने में कन्या राशि का मालव्य योग बन रहा है, धन की होगी बरसात ही बरसात ही। ऐसा मैंने क्यों किया, इस कार्यक्रम में चर्चा करते हैं। जय माता दी, मेरा नाम डॉक्टर prakashjoshi और आज हम चर्चा कर रहे हैं कन्या राशि के मई के मंथली मासिक राशिफल की कैसी होगी कन्या राशि की धन की, प्रेम की, स्वास्थ्य की, दाम्पत्य जी, जीवन की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात कर रहे हैं। तो स्वास्थ्य में देखा जाए तो तीन बड़ी घटनाएं मई के महीने में होगी। सूर्य, बुध, राहु, गुरु, ये चतुर्वर्गीय ग्रह का कॉम्बिनेशन बना है, इसलिए तीन बड़ी घटनाएं होंगी। पहली घटना स्वास्थ्य में होगी, ईएनटी, थायराइड, नेत्र या माइग्रेन की प्रॉब्लम कन्या राशि को रहेगी। किसी को ईएनटी की प्रॉब्लम रहेगी, किसी को थायराइड की, किसी को नेत्र की, किसी को माइग्रेन की समस्या भाई रहने वाली है मई के महीने में। दूसरा देखा जाए, पिता से कन्या राशि वालों के मतभेद हो सकते हैं मई के महीने में। तीसरी चीज, मूड स्विंग की प्रॉब्लम, यानी कि आप काम को टालते हुए नजर आएंगे, मूड ही समझ में नहीं आएगा, बड़े दुविधा में रहने वाले हैं। खासकर एक तारीख से लेकर पंद्रह मई तक ऐसा होगा। उसके बाद बुध राशि परिवर्तन कर जाएंगे तो उसके बाद थोड़ा नॉर्मल हो जाएंगे। कुल मिला के स्वास्थ्य की स्थिति तो मेरे को अच्छी नज़र नहीं आ रही है आ, मई के महीने में। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो धन की स्थिति कन्या राशि की काफ़ी अच्छी है, क्योंकि मालव्य योग बन रहा है एक तारीख से लेकर इकतीस मई तक। धन संबंधी कोई बड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है। धन के लिए आपने जो प्रयास किए हैं वो सफल होंगे मई के महीने में। वो भी दस मई से लेकर इकतीस मई के के बीच में आपको कोई बड़ा धन लाभ हो सकता है, कोई बड़ी धन की डील मिल सकती है। पिता या परिवार से आपको वस्त्र, गहने, गिफ्ट, कोई ना कोई गिफ्ट, कोई एसेसरी आपको गिफ्ट में जरूर मिलेगी। तो मालव्य योग का जादू कन्या राशि पे जरूर चलेगा। परिवार भाव की स्थिति की बात करें तो परिवार के लिए ये जो मई का महीना है, एक तारीख से लेकर इकतीस मई तक बहुत अच्छा नहीं है। परिवार के अंदर सदस्यों के अंदर मनमुटाव रहेगा, परिवार में अशांति रहेगी, वाद विवाद रहेगा। साथ ही साथ आपको परिवार को में कोई सरकारी पेनल्टी का भुगतान भी करना पड़ेगा। घर संबंधी कोई नोटिस आ सकता है। घर के अंदर अगर आप किसी फंक्शन में जा रहे हैं तो सावधान हो जाए, घर के अंदर चोरी का योग बन रहा है तो अपने घर को प्रॉपर लॉक करके जाए मई के महीने में, नहीं तो सावधानी हटी दुर्घटना घटी। याद रखिएगा, मैंने बता दिया है। अब बात कर लेते हैं संतान भाव की। तो संतान भाव की जहां में बात करें कन्या राशि की तो दो भागों में बढ़ती है। एक तारीख से पंद्रह मई तक संतान का, चाहे छोटी संतान हो एक तारीख एक से लेकर सत्रह साल की, या बड़ी संतान हो, मैच्योर संतान हो, सब कुछ अच्छा है, कोई चिंता की बात नहीं। सोलह तारीख से लेकर इकतीस मई के बीच में जब सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे तब संतान को हेल्थ के इशू आएंगे, संतान को हा, हाथ पैरों में हल्की चोट के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ संतान का काम और विद्या में विघ्न नजर आएगा। तो 16 से 31 मई तक संतान के कार्यों में विघ्न हो गए। और जो छोटी संतान है उनके उनका देखा जाए तो पढ़ाई में कंसंट्रेशन नहीं लग पाएगी। छोटी संतान पे आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, हो सकता है आप ट्यूशन लगा लें थक हार के। तो 16 से और 31 मई तक संतान से आप परेशान रहने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट विद्यार्थियों की। तो पूरा का पूरा मई का महीना देखा जाए काम के लिए ठीक ठाक है। जैसा आप रूटीन कर रहे हैं, जैसे आप कॉलेज जा रहे हैं, कॉलेज से अपने हॉस्टल में आ रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, वो सारा रूटीन ठीक ठाक है। लेकिन जहाँ पर दिख जाए सांड, जहाँ पर दिख जाए कुत्ता, जहाँ पर दिख जाए बंदर, तो उससे सावधान रहिएगा, क्योंकि इन जीवों से आपको हानि की संभावनाएं मई में नज़र आ रही है। वैसे ये पूरा महीना ठीक ठाक है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि के नौकरी के बारे में। तो नौकरी में अगर देखा जाए एक तारीख से लेकर 31 मई यानी पूरा महीना शनिदेव अपनी कृपा बरसाने वाले हैं। शश योग एक्टिव है, यानी ऑफिस में एक तो आप बहुत ज़्यादा बिजी रहेंगे, साथ ही साथ नई जिम्मेवारी, वर्कलोड भी आप पे बढ़ जाएगा। बॉस और मैनेजमेंट मेहरबान होगा, लेकिन उससे आपका वर्कलोड बढ़ जाएगा, आपकी पावर बढ़ जाएगी, आपसे राय लेगा बॉस, यानी कि बॉस और मैनेजमेंट ये काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसकी पावर, इसकी राय आपसे लेने वाला है। तो कुल मिला के देखा जाए आपकी जिम्मेवारी मई में बढ़ रही है, लेकिन आपका रुतबा भी तो बढ़ रहा है, तो इतना तो पेन जायज़ है। आप दाम्पत्य जीवन के बारे में बात कर लेते हैं। तो दाम्पत्य जीवन में सबसे पहले लव कपल, प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात करें तो मई का महीना कुछ अच्छा नज़र नहीं आ रहा। एक तो आपका पार्टनर अपने ही परिवार के प्रॉब्लमों से ग्रसित रहेगा, उससे अशांत रहेगा, यानी कि मई के महीने में आपके पार्टनर के परिवार में कुछ डिस्टर्बेंस रहेगी, जिस कारण से आपका पार्टनर मई के महीने में परेशान रहेगा। साथ ही साथ आपके पार्टनर को इन्फेक्शन, ईएनटी की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम, हेल्थ के इशू भी मई में आने वाले हैं। तो कुल मिला के प्रेमी प्रेमिका में अगर देखा जाए तो आपका पार्टनर मई के महीने में थोड़ा परेशान रहने वाला है। आप बात करें पति पत्नी के बारे में, तो पति पत्नी के बारे में देखा जाए तो तीन बड़ी शुभ घटनाएं मई के महीने में हो सकती है। पहला चीज़, पार्टनर के घर से कोई शुभ समाचार आ सकता है, पहला ये चीज़, पहली सूचना ये मिलेगी मई के महीने में। दूसरा, पार्टनर को कोई बुरे सपने आएंगे, किसी मृत व्यक्ति के सपने आ सकते हैं जिससे पार्टनर डिस्टर्ब हो सकता है, ये चीज़ होगी। साथ ही साथ पार्टनर के साथ में तीर्थ यात्रा, मंदिर के दर्शन हो सकते हैं, लेकिन वहाँ पर कोई नुकसान हो सकता है, इसका भी थोड़ा सावधानी रखना। यानी तीर्थ यात्रा के योग पार्टनर के साथ में बन रहे हैं, मंदिर दर्शन के योग बन रहे हैं, लेकिन अपने ही सोन की सोने की चेन, अपनी वस्तु का ध्यान रखें, नहीं तो चोरी हो सकती है, बड़ा नुकसान हो सकता है, लेने के देने भी पड़ सकते हैं, तो थोड़ा सावधानी रखें।
अब बात कर लेते हैं व्यापारियों के बारे में कि जो लोग अपनी फैक्ट्री या अपना काम करते हैं उनका महीना मई का महीना कैसा रहेगा। दो भागों में बंटने वाला है। एक तारीख से पंद्रह मई तक देखा जाए तो काम में आप बहुत परेशान रहेंगे, बिजली पे खर्चा होगा, मशीन पे आपका खर्चा होगा, आग लगने या अग्नि भय भी का भी योग बनता है, थोड़ा सावधानी रखिएगा। अगर स्पार्किंग हो रही है तो उसको लाइटली मत लीजिएगा, नहीं तो आप कहते हैं ना सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, तो इसलिए आपको पंद्रह मई तक सावधानी रखनी है व्यापार स्थल में। सोलह तारीख से इकतीस मई तक स्थिति सामान्य है, काम में बढ़ोतरी रहेगी, काम में वृद्धि रहेगी। सोलह तारीख के बाद स्थितियां ठीक है। तो मित्रों ये था मंथली राशिफल। इस कार्यक्रम में मित्रों इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।